हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं गुड़हल के प्लांट्स के बारे में, जिसे हम लोग विस्कर्स के प्लांट्स के नाम से भी जानते हैं। ये प्लांट्स बहुत ही सुंदर और अच्छे फूल देने वाले प्लांट्स होते हैं और इनके जो फूल होते हैं वो दुर्गा माँ का प्रिय फूल है। इस तरह का ये जो विस्कर्स का प्लांट्स देख रहे हो, ये बिल्कुल हरे भरे और घने रूप से आपको नज़र आ रही है। लेकिन इसमें क्या है दोस्तों कि हमारा गर्मी जैसी ही पड़ती है उसी तरह से हमारे इन पौधे पर बहुत ही ज़्यादा अधिक मात्रा में मिली पग का अटैक होती है और इस पर चींटियाँ का भी आना स्टार्ट हो जाती है। दोस्तों, हम लोग पौधे पर बहुत सारे केयर फर्टिलाइज़र है या सूखे ड्राई खाद हैं या घर के बने हुए वर्मी कंपोस्ट है या मार्केट से ख़रीद कर हम लोग लाते हैं, उनको भी हम प्लांट्स पर डालते हैं। लेकिन ये क्या होती है, ये अपना रूट पर जब एक बार मिली पग का अटैक छोड़ आती है तो ये बहुत ही अधिक मात्रा में लगना स्टार्ट होती है। जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं कि इस तरह से मिली पग कहाँ और कैसे अटैक हो जाती है, क्योंकि चींटियाँ अपने घर बना लेती है। गर्मी के मंथ में हम लोग पानी डालते हैं पौधे पर सुबह शाम, उससे क्या होती है, ठंड की वजह से हमारे प्लांट्स के नीचे, जड़ के नीचे चींटियाँ अपनी घर बना लेती है, सुरंग कर लेती है और वहाँ पर वो अपना आश्रम रख लेती है। इस तरह से वो अपने घर पे सुरक्षित रहती है और एक जीवों से दूसरे जीवों को अपने पौधे तक पहुँचाने में कामयाब होती है। तो इससे अच्छा प्लांट से आपको कोई भी नहीं होती है, क्योंकि ये प्लांट्स में एक बार फ्लावर खिलती है तो ये बहुत ही सुंदर फूल देने वाले प्लांट्स होते हैं। इस तरीके से इसमें फ्लावर खिलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे कुछ इस तरह से विस्कर्स की पत्तियाँ पीली होकर झड़ रही है, क्योंकि ये पौधे खराब हो रही है। दिखने में हरे भरे लग रहे हैं, लेकिन अंदर इनके रूट में हमारा खराब हो रही है। इस तरीके से इनके पत्ते दिखे किस तरह से पीले होते जा रहे हैं और इन पर मिली पग का भी अटैक भारी रूप से हो रही है। और इनकी कलियां आप देख सकते हो कि इनकी कलियां किस तरह से बने हुए हैं और बनकर ये कलियां क्या होती है, झड़ जाती है, गिर जाती है। ये बिल्कुल भी फूल नहीं खिल पाती है। और अगर इस तरह से झड़ियाँ, इस तरह से अगर कलियां सूख रही है, जैसे कि मेरे पौधे में एक दो कलियां इस तरीके से और भी सूखी है, यहाँ देखिए मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ, इस तरीके से कलियाँ बनते ही वो झड़ जाती है, सूख जाती है और वो फूल नहीं खिल पाती है। लेकिन कभी-कभी प्लांट्स हमारा फूल भी देती है, जैसे कि हम आपको दिखा जैसे कि हम आपको दिखाना चाह रहे थे कि इस तरीके से हमारा जो विस्कर्स का प्लांट्स है वो फूल देती हैं इस तरह से, और ये फूल खिलते ही ये वो सूख जाती है। तो इस तरह से सूखे हुए फूलों को आप हटा लें ताकि ये दूसरे प्लांट्स को या दूसरे फूल को ये खराब ना कर सके। तो मैंने इस तरह से तोड़कर हटा लेती हूँ और इसको अलग फेंक दें ताकि ये अच्छी तरह से पौधे ग्रो करे। तो हम आपको दिखाते हैं कि किन चीज़ों का इस्तेमाल करना है। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको दिखाना चाह रहे हैं कि केले के छिलके, इस तरह से केले के छिलके या संतरे के छिलके को मैंने सुखवा लिया है। आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरह से सूख कर हमारा रेडी है। तो हमें इसको डालना कैसे है सो मैं आपको अभी डालकर बताती हूँ। सबसे अच्छा काम आपको मैं दिखाती हूँ कि किसी भी प्लांट्स या किसी भी पौधे हो आपके गमले में लगे हुए तो उनको मट्टी को गुड़ाई की आवश्यकता होती है, निराई की आवश्यकता होती है। उनकी समय से कटिंग का भी जब ज़रूरत होती है तो हमें करनी पड़ती है। तो इस तरह से हम अपने प्लांट्स पर यहाँ पर यहाँ गुड़ाई कर ले रहे हैं। मिट्टी को गुड़ाई करने से हमारा प्लांट्स इनकी जो ऑक्सीजन लेवल होती है वो बढ़कर अधिक हो जाती है और पौधे को जब ऑक्सीजन, न्यूट्रिशन, कार्बन डाइऑक्साइड ये सारे तत्व अगर मिलती रहेगी तो हमारा प्लांट्स बहुत ही बढ़िया और अच्छी तरह से ग्रोथ करेगी। क्योंकि इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर गुड़ाई कर दिया है और ये इस, इस तरह से एक इंच का गड्ढा बना ली है। अब इसमें हमें करना क्या है, इस तरह से केले के छिलके को मैंने सुखा कर इसको इस तरह से रख ली है। अब यहाँ पर देखिए मैंने किस तरह से डाल रही हूँ। इसको डालते ही अब आपको क्या करना है, जैसे हम मिट्टी को गुड़ाई कर कर अलग कर दी हैं तो इसको अब इस तरह से ढक दें ताकि ये अच्छी तरह से हमारे प्लांट्स पर कवर कर सके। अब हम आपको दूसरे ट्रिक के बारे में बताने चा, चाह रही हूँ कि आपको करना क्या है। तो दूसरी ट्रिक आइए हम आपको दिखाते हैं कि मैंने यहाँ पर हाफ लीटर पानी ले लिया है। ये बिल्कुल पानी बहुत ही सुंदर और अच्छे इसमें है। अब आपको इसमें क्या करना है, एक टी स्पून का आधा लेना है, आधा टी स्पून इस तरह से बेकिंग सोडा, ये नहीं कि बेकिंग पाउडर आप ले लिए, उसका इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। अब हम आपको दिखाते हैं, अगर आपके घरों में हैंड वाश है तो आप हैंड वाश ले लें, और नहीं अगर उपलब्ध है हैंड वाश तो आप क्या करें कि कोई भी शैम्पू का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं कि हमारा क्लिनिक प्लस शैम्पू है, तो इसको डालना होता है। कैसे आपको डालना है सो मैं आपको दिखाती हूँ। आपको कम से कम दो से तीन बूंद डालना है इस तरीके से, ताकि ये झाग बन सके। तो मैं यहाँ पर डाल दिया है, देखिए इस तरीके से। अब इसको क्या करना है, थोड़ा सा आप घोल लगा लें। घोल लगाने से क्या है, इनकी झाग बनती है। इस तरीके से जब आपकी पानी में झाग आती है तो आप समझ जाइए कि ये बहुत ही सुंदर काम करने वाली है हमारे प्लांट्स पर। अब हम लोग क्या करते हैं कि नींबू, इस तरह के नींबू को निचोड़ देते हैं। इसमें कम से कम दो से तीन बूंद ले ली इनके, और इनके छिलके को भी आप एक साइड दबा सकते हो। तो हम यहाँ पर इस तरह से डाल लिए हैं, और डालने के बाद आपको हम दिखाते हैं कि इस नींबू को अगर आप घर पे चाय बनाते हो या किसी चीज़ में यूज करते हो नींबू को, तो इस नींबू को भी आप अपना फर्टिलाइज़र बनाकर डाले पौधे पर। इनकी, इनमें कैल्शियम बहुत ही भरपूर मात्रा में पाई जाती है। तो इस नींबू का भी रस इसमें हम निचोड़ दिए हैं। देखिए, और भी हम निचोड़ कर आपको दिखा रहे हैं ताकि ये प्लांट्स पर अच्छी तरह से ये ग्रो करे। तो हम अब क्या करते हैं कि स्प्रे वाले प्लांट्स पर भर लेते हैं। इस तरह के आप, अगर आपके पास स्प्रे वाले डब्बे हैं तो इसमें हम भरकर आपको दिखाते हैं। ये हमारा झाग बनी हुई है जो हाफ लीटर, और मैंने इसमें प्लेन एक लीटर पानी मिला ली हूँ, क्योंकि डायरेक्टली इस चीज़ को आपको नहीं इस्तेमाल करना है। और आप अपने सारी जहाँ जहाँ आपके पौधे पर मिली पग का अटैक है वो सारी प्लांट्स पर आप छिड़काव कर सकते हो। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर मेरा स्प्रे वाले पंप पर मैंने रेडी कर ली हूँ। अब आपको क्या करना है, इस तरह से स्प्रे करना है। ये देखिए जहाँ मिली पग का अटैक है, मैं आपको दिखा रही हूँ, वहाँ पर भी आप इस तरह से स्प्रे कर ले ताकि इसकी मिली पग का जो भी यहाँ अटैक आई हुई वो हट जाए। इस तरह से आपको स्प्रे करना है, सारे प्लांट्स पर आप कर सकते हो और इनका फ़ायदे उठा सकते हो, क्योंकि इस तरह से घरेलू उपाय से भी आप अपने प्लांट्स पर वो लगा अपना फ़ायदा उठा सकते हो। तो दोस्तों हमारा जानकारी वीडियो आपको अगर पसंद आए तो मेरी वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।